राधे राधे, हरे कृष्णा। आप सबका Krishnadasi krishnadarshan में बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। फुलेरा दूज की हार्दिक शुभकामनाएँ। फुलेरा दूज के दिन करें शिव परिवार की पूजा और क्यों की जाती है इसके बारे में भी आपको यहाँ पे जानकारी दी जाएगी। शिव परिवार की पूजा करने से जीवन में जितनी भी नकारात्मक शक्तियाँ हैं, जितने भी अशुभ ग्रह हैं, फुलेरा दूज के दिन आप भगवान शिव की पूजा करेंगे तो आपके जीवन के समस्त जो भी नकारात्मक दोष हैं वो सब दूर होते हैं। और कुछ ऐसे चीज़ हैं जो कि फुलेरा दूज के दिन भगवान शिव को चढ़ाने से जीवन की जितनी भी कड़वाहट है, ज़िंदगी में जितनी भी तकलीफ़ें हैं वो सब दूर होती हैं। फुलेरा दूज पर भगवान श्री कृष्ण और राधा जी के साथ साथ भगवान शिव और माता पार्वती की भी पूजा की जाती है। ऐसा माना जाता है कि इस दिन पूजा करने से वैवाहिक जीवन की सभी परेशानियां दूर होती हैं। भगवान शिव की कृपा पाने के लिए फुलेरा दूज के दिन शिव तांडव स्तोत्र का पाठ ज़रूर करना चाहिए। भगवान श्री कृष्ण और राधा रानी को समर्पित फुलेरा दूज का त्यौहार हर साल फागुन माह के शुक्ल पक्ष की द्वितीया तिथि को मनाया जाता है। इस दिन फूलों की होली खेली जाती है। फुलेरा दूज पर भगवान श्री कृष्ण और राधा जी के साथ साथ भगवान शिव और माता पार्वती की भी पूजा ज़रूर किया जाता है। ऐसा माना जाता है कि इस दिन माता पार्वती और भगवान शिव की पूजा करने से वैवाहिक जीवन की सभी परेशानियां दूर होती हैं। भगवान शिव की कृपा पाने के लिए फुलेरा दूज के दिन शिव तांडव स्तोत्र का पाठ ज़रूर करें। ऐसा करने से साधक की सभी इच्छाएं पूरी होती हैं और कुंडली में शनि के दुष्प्रभाव भी कम होते हैं। काल सर्प दोष और काल सर्प योग से भी मुक्ति मिलती है। ऐसा माना जाता है कि इस दिन अगर भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा के दौरान उन्हें कुछ चीज़ें चढ़ाई जाएं तो वैवाहिक जीवन खुशहाल बना रहता है। दाम्पत्य जीवन में कभी भी किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं होती है। पति पत्नी में प्रेम बना रहता है। लिए हम बात करते हैं कि भगवान शिव और माता पार्वती को क्या चीज़ें चढ़ानी चाहिए। भगवान शिव और माता पार्वती को फुलेरा दूज के दिन आक के फूल का जोड़ा अर्पित करना चाहिए। इससे वैवाहिक जीवन में खुशहाली आती है, क्लेश दूर होते हैं और प्रेम संबंध में मधुरता आती है। फुलेरा दूज के दिन भगवान शिव और माता पार्वती को घी दीपक जलाना चाहिए और घी अर्पित करना चाहिए। ऐसा माना जाता है घी अर्पित करने से घर का पारिवारिक क्लेश दूर होता है और आपसी तालमेल एवं प्यार बढ़ता है। मालपुआ माता पार्वती और भगवान शिव का प्रिय भोग माना गया है। ऐसे में फुलेरा दूज के दिन मालपुए का भोग लगाने से जीवन के सभी कष्टों से मुक्ति मिल जाती है और जीवन में शुभता का आगमन होता है। फुलेरा दूज के दिन भगवान शिव और माता पार्वती को केसर चढ़ाने से घर की नकारात्मकता दूर होती है, व्यक्ति के दुर्विकार दूर होते हैं, व्यक्ति भय से दूर होता है और उसके भीतर साहस जन्म लेता है। फुलेरा दूज के दिन भगवान शिव को धतूरे का फूल, धतूरे का फल चढ़ाने से जिस तरह से धतूरा विषैला होता है, जीवन की जितनी विषैलापन है, जितनी कड़वाहट है आपके जीवन में, अगर पति पत्नी के बीच में कड़वाहट है, अगर ज़िंदगी में कड़वाहट है, ज़िंदगी में परेशानी है, तो आप फुलेरा दूज के दिन भगवान शिव को ज़रूर आपको धतूरे का फल चढ़ाना चाहिए। इससे आपके जीवन की कड़वाहट दूर होती है। फुलेरा दूज वर्ष का अबूझ मुहूर्त भी माना जाता है। वैवाहिक जीवन और प्रेम संबंधों को अच्छा बनाने के लिए फुलेरा दूज से अच्छा कोई दिन नहीं माना जाता है। फुलेरा दूज पूरी तरह से दोष मुक्त दिन है। इस दिन का हर क्षण शुभ होता है, इसलिए कोई भी शुभ काम करने से पहले मुहूर्त देखने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। फुलेरा दूज मुख्य रूप से बसंत ऋतु से जुड़ा हुआ त्यौहार है। वैवाहिक जीवन और प्रेम संबंधों को अच्छा बनाने के लिए इसे मनाया जाता है। फुलेरा दूज के दिन आप राधा और श्री कृष्ण जी को जोड़ा गुलाब का फूल चढ़ाएंगे तो इससे प्रेम संबंध अच्छा बनता है। फुलेरा दूज वर्ष का अबूझ मुहूर्त भी माना जाता है। इस दिन कोई भी शुभ कार्य आप कर सकते हैं। फुलेरा दूज में मुख्य रूप से श्री राधा कृष्ण की पूजा की जाती है। फुलेरा दूज के दिन भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा करने से पारिवारिक जीवन खुशहाल रहता है। जिनकी कुंडली में प्रेम का अभाव हो, उन्हें इस दिन राधा कृष्ण की विशेष पूजा अर्चना और वंदना करनी चाहिए। वैवाहिक जीवन की समस्याएं दूर करने के लिए भी इस दिन पूजा की जाती है। इस दिन माना जाता है कि इस दिन में साक्षात श्री कृष्ण का अंश होता है। जो भक्त प्रेम और श्रद्धा से राधा कृष्ण की उपासना करते हैं, श्री कृष्ण उनके जीवन में प्रेम और खुशियां बरसाते हैं। फुलेरा दूज का पर्व मनाने की विधि: शाम को स्नान करके पूरा श्रृंगार कर लें। राधा कृष्ण को सुगंधित फूलों से सजाएं। राधा कृष्ण को सुगंध और अबीर गुलाल अर्पित करें। पंचामृत से स्नान कराएं। अगर आप लड्डू गोपाल जी की सेवा कर रहे हैं तो उन्हें पंचामृत से स्नान कराएं।
सुंदर गुलाबी रंग के वस्त्र पोशाक धारण कराएँ। भगवान शिव और माता पार्वती जी को मा, मालपुए का भोग लगाएँ और प्रसाद में सफ़ेद मिठाई का भोग लगाएँ। पंचामृत से स्नान कराएँ। भगवान श्री कृष्ण और राधा रानी को आप सफ़ेद मिठाई, खीर, माखन मिश्री का भोग लगाएँ। इसके बाद मधुराष्टक या राधा कृपा कटाक्ष का पाठ अवश्य करें। अगर आप पाठ नहीं कर सकते हैं तो केवल राधे कृष्ण का जाप करें, यह भी सर्वोत्तम माना जाता है। फुलेरा दूज के दिन माता पार्वती को श्रृंगार की वस्तुएँ अवश्य चढ़ाएँ। उसी तरह से श्री राधा रानी जी को भी आप श्रृंगार की वस्तुएँ अवश्य चढ़ाएँ और उसमें से आप कुछ प्रसाद रूप में अपने लिए आप इस्तेमाल करने के लिए आप उसमें से कुछ ले लें। श्री कृष्ण भक्त इस दिन को बड़े उत्साह से मनाते हैं, राधे कृष्ण को गुलाल लगाते हैं। आज के दिन भगवान शिव और माता पार्वती जी को भी गुलाल लगाने का विधान है। भोग भजन कीर्तन करते हैं, क्योंकि फुलेरा दूज का दिन श्री कृष्ण से प्रेम को जताने का दिन है। इस दिन भक्त कान्हा पर जितना प्रेम बरसाते हैं, उतना ही प्रेम कान्हा भी अपने भक्तों पर लुटाते हैं। इस दिन आप अपने जीवन साथी के साथ मतभेद दूर करने के उपाय भी कर सकते हैं। जीवन साथी आपकी बात ना समझते हो तो जहाँ पे आप सोते हैं, यानी पलंग के चारों पावों में गुलाबी धागा बाँध दे, इससे पति पत्नी का संबंध मधुर होता है। पलंग के नीचे गंदगी इकट्ठा न होने दें। सोने के लिए ढेर सारे तकियों का प्रयोग न करें। फुलेरा दूज पर राधे कृष्ण की उपासना आपके जीवन को सुंदर और प्रेमपूर्ण बना सकती है। तो आप भी पूरे आनंद से ये पर्व मनाइए, श्री कृष्ण की भक्ति का लाभ उठाइए। क्या है फुलेरा दूज मनाने की सावधानियाँ? शाम का समय ही पूजा के लिए सबसे उत्तम होगा। रंगीन और साफ कपड़े पहनकर आनंद से पूजा करें। अगर प्रेम के लिए पूजा करनी है तो गुलाबी रंग के कपड़े पहने। अगर वैवाहिक जीवन के लिए पूजा करनी है तो पीले रंग के कपड़े पहने। पूजा के बाद सात्विक भोजन ग्रहण करें। फुलेरा दूज क्यों मनाया जाता है? श्री कृष्ण और राधा रानी के ये शुभ मंत्र करेंगे आपकी हर कामना पूरी। मान्यता अनुसार इस दिन श्री कृष्ण जी ने राधा रानी के साथ फूलों की होली खेली थी। तभी से फुलेरा दूज पर फूलों की होली का त्यौहार मनाने की परंपरा चली आ रही है, जो जीवन में खुशियाँ और मधुरता लाता है। इस दिन राधा कृष्ण जी के फूलों से श्रृंगार किया जाता है। इसे अबूझ मुहूर्त भी माना गया है। इस विशेष दिन भगवान श्री कृष्ण और राधा जी की पूजा अर्चना वंदना मंत्र जाप करने का विशेष महत्व है। इससे मनुष्य की हर कामना पूरी होती है। इतना ही नहीं, फुलेरा दूज के दिन श्री राधा जी के बत्तीस नामों का स्मरण करने से जीवन में सुख, सौभाग्य, प्रेम और शांति, रिश्तों में मिठास का आशीर्वाद प्राप्त होता है। राधा जी के बत्तीस नाम इस प्रकार से हैं। मृदुल भाषिणी राधा राधा, सौंदर्य राशिनी राधा राधा, परम पुनीता राधा राधा, नित्य नवनीता राधा राधा, रास विलासनी राधा राधा, दिव्य सुवासिनी राधा राधा, नवल किशोरी राधा राधा, अति ही भोरी राधा राधा, कंचन वर्णी राधा राधा, नित्य सुख करणी राधा राधा, सुभग भामिनी राधा राधा, जगत स्वामिनी राधा राधा, कृष्ण आनंदी राधा राधा, आनंद कंदनी राधा राधा, प्रेम मूर्ति राधा राधा, रस आपूर्ति राधा राधा, नवल ब्रजेश्वरी राधा राधा, नित्य रासेश्वरी राधा राधा, कोमल अंगिनी राधा राधा, कृष्ण संगिनी राधा राधा, कृपा वर्षिणी राधा राधा, परम हर्षिणी राधा राधा, सिंधु स्वरूपा राधा राधा, परम अनुपा राधा राधा, परम हितकारी राधा राधा, कृष्ण सुखकारी राधा राधा, निकुंज स्वामिनी राधा राधा, नवल भामिनी राधा राधा, रास रासेश्वरी राधा राधा, स्वयं परमेश्वरी राधा राधा, सकल गुणीता राधा राधा, रसकीनी पुनीता राधा राधा, कर जोड़ी वंदन करूँ मैं, नित नित करूँ प्रणाम, रसना से गाती रहूँ श्री राधा राधा नाम। इस तरह से आप फुलेरा दूज के दिन श्री राधा रानी जी के इन बत्तीस नामों का जाप स्मरण अवश्य करें। भगवान श्री कृष्ण की विशेष कृपा प्राप्त होती है। फुलेरा दूज के दिन शिव जी और माता पार्वती को भांग का भोग लगाएं। इससे मानसिक और शारीरिक परेशानियां दूर होती हैं, काम में आ रही रुकावटें दूर होती हैं। ऐसा कहा जाता है कि समुद्र मंथन के समय विषपान के प्रभाव को कम करने के लिए शिव जी पर भांग और धतूरा चढ़ाया जाता है। तो इस तरह से फुलेरा दूज के दिन भगवान श्री कृष्ण और राधा रानी के साथ साथ पूरे शिव परिवार की पूजा करना बहुत ही शुभ फलदायी माना जाता है। तब तक के लिए राधे राधे, हरे कृष्णा।